लॉक अप शुरू हो गया कंगना रनौत का सो पूनम पांडे की एंट्री कंगना रनौत के सो लॉक अप की सुरुवात हो गई है सो फैंस को पहले से ही काफी पसंदा रहा है लोग इसे एक प्रॉमिसिंग सो के तौर पर देख रहे हैं और अच्छे खासे एंटर्टेन्मेंट की उमीद लगाये बैठे हैं कंगना इस सो के जरिये टीवी की दुनिया में च्छा जाने के लिए तैयार हैं कंगना रनौत का सो लॉक अप सुरू हो चुका है सो को लेकर जबरदस्त बस बना हुआ है फैंस बेसबरी से इस यूनीक सो के इंतजार कर रहे है सो को लेकर पहले ऐसा अनुमान था कि ये सलमान खान के बिग बॉस जैसा होगा मगर सो के प्रोमोज ने लोगों की इस धारडा को गलत साबित किया है इसके कई सारे प्रोमोज रिलीद किये गए है जिसमें कंटेस्टेंट कंगना संग भीडते भी नजरा रहे है सब भी अपने आप में नामी चहरे है आपको बताते जलें कि सो में कुल 6 कंटेस्टेंट अभी तक ऐसे हैं जो कंफरम हो चुके है इसमें निसा रावल, मुनवर फरुकी, करवीर बोहरा, बवीता फोकॉर्ट और पूनम पांडे के साथ सिधार्त निगम जैसे एक्टर्स का नाम सामिल है पूनम पांडे की एंट्री कंगना रनौत के सो लॉक अप में पूनम पांडे ने सिर्कत की उन्होंने अपने डांस और बोल्ड अंदाज से समा बांडिया पूनम का डांस फैंस खूब इंजॉय करते नजरा है एडल्ट फिल्में बनाने के आरो पर पूनम ने कहा कि वो एराटिक फिल्में बनाती है और वे देश के कोई भी नियम नहीं तोड़ती हर एक चीज वो कानूर की मर्यादे में रहते हुए करती है पूनम ने कबूला की उन्होंने अपने जियों में कई सारी गलतिया की है पब्लिसिटी के लिए और कुछ लोगों को बहकावे मिया कर उन्होंने कुछ ऐसी चीजे की जिने वो दोबारा नहीं करना चाहेंगी साइसा सिंदे हैं सौमी चक्रपाडी के पार्टनर सौपनिल सिंदे से साइसा सिंदे तक का सफर तै करने वाले फैसन डिजाइनर ने सो में सिरकत की वे जेंडर चेंज करने के अपने इस्टिकल के बारे में बात करते नजर आएं साइसा और सौमी एक साथ जेल में रहेंगे दोनों ने अपने अपने पसंद की तीन चीज़ अपने ब्रिफकेस से ली और जेल की तरफ बढ़े सौमी चक्रपाड़ी लॉक अप के दूसरे कंटेस्टन अपने बयानों से कॉंट्रोर्सिव में रहने वाले सौमी चक्रपाड़ी ने सो में एंट्री की उनसे कंगना ने कुछ सवाल पूछे कंगना ने सौमी चक्रपाड़ी को हैंसम कहा इस पर सौमी जी ने कहा कि ऐसा गौमूत्र पीने की वज़े से है कंगना ने कहा कि चक्रपाड़ी का नेचर काफी कूल है ऐसे में वो कैसे कंटिस्टेंज के साथ डील करेंगे इस पर चक्रपाड़ी जी ने कहा कि लॉक अब संतों की सुभा हो गई है अब वो भी आ गए हैं कंगना के जेल की पहली जलक कंगना रनौत का जेल कैसा होगा इसको ले कर काफी उठसुकता थी अब कंगना की लौक अप की जलक सामने आ गई है कंगना ने रमीना टंडन को अपनी जेल दिखाई जैसा सोचा जा रहा था कुछ वैसा ही हुआ कंगना की जेल में नियम सक्त है बाथरूम तक जाने के लिए कंटेस्टेंग को जुबना पड़ेगा यही नहीं, जेल के अंदर एक और जेल भी है जो जेलर की बात नहीं मानेगा उसे जेल के अंदर जेल में डाला जाएगा इस दोर अनकंटेस्टेंस को बेसिक सुविधाय भी नहीं मिलेगी साथ ही जेल में काला पानी की सजाका भी पूरा इंतिजाम है मतलब कैदियों की तो खैर नहीं और उन्होंणे रवीना से पूछा कि क्या वे भी सो में कानटेस्टेंट है इस पर रवीना ने कहा कि वे स्रफ कंगना का होसला बढ़ाने हैं